दोस्तों, हमारे इस शो पर आप ढेर सारे एक्टर्स से मिल चुके हैं। कभी एक एक्टर आते हैं, कभी दो आते हैं, कभी तीन और चार साथ में आते हैं। लेकिन हमारे आज के जो गेस्ट हैं उनके अंदर ही वो सारे एक्टर्स को लेकर घूमते हैं। मैं बात कर रहा हूं stand-up comedian Sunil Pal की, जो कि मिमिक्री आर्टिस्ट भी है, एक्टर भी है और प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी है। हाल ही में उन्होंने एक फिल्म बनाई है Money Back Guarantee. तो आइए वेलकम करते हैं और बातें करते हैं Sunil Pal से। Welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you sir, आपने मेरा इतना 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 बड़ा इंट्रोडक्शन दे दिया कि मतलब thank you very much.
आप इस काबिल हैं।
<laughs> नो नो, इस काबिल हूँ या नहीं है तो प-, मतलब परमात्मा की कृपा है।
<laughs> ये हंसाने का सिलसिला, लोगों को हंसाने का सिलसिला बचपन से ही था कि?
जी, भगवान ने एक ऐसी शक्ल दे रखी थी <laughs> कि मैंने सोचा कि इस, इस शक्ल को देख के लोग बोलेंगे ओह अब इंसानों की शक्ल भी ऐसे होने लगी।
अरे ना।
<laughs> तो वहीं से शुरू हुआ। स्कूल में जब जाता था, मेरा बेसिकली मैं आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के बॉर्डर में, मैं चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट है, तो स्कूल से, अम, घर के बीच में दो थिएटर आते थे, सुभाष टॉकीज और दिलीप टॉकीज। जब थिएटर टॉकीज देखता था तो मैं स्कूल का जाना मेरे दिमाग से मैं भूल जाता था।
अच्छा।
पो-, पोस्टर देख रहा हूँ, उस, उस माहौल को एंजॉय करता था। तो वहीं से वो फिल्में कलाकारों की नकल करना, फिल्मों को देखना, आ, फिल्मों कलाकारों की डायलॉग बोलना, गाने गाना, ये सारे शौक पैदा हुए और वहीं से ये मुझे लगता है कि शायद कलाकारी का बीज बोया गया।
हम्म। हम्म। बीज बोया गया। तो कलाकार बनने Mumbai आ गए आप।
जी, 1995 में बॉम्बे आ गया।
अच्छा, अ, तो कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा या बहुत ही आसान था?
हाँ, आसान तो शुरू से मेरे लिए कुछ भी नहीं था क्योंकि हम लोग बहुत गरीब परिवार से, अ, बिलोंग करते हैं। दिक्कतें, दिक्कतों से ज़्यादा मैं ये कहना चाहूँगा कि मेहनत करने की आदत शुरू से ही थी। अ, हर तरह की परिस्थिति को, अ, संभालने की एक आदत थी। तो जब 1995 में बॉम्बे आ गया मैं मिथुन दा का एड्रेस लेके, और मिथुन दा just like a god for me, और मतलब मैं उनको बहुत पसंद करता हूँ।
हम्म, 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 हम्म,
दो तीन कलाकार हैं जिनको मैं बहुत पसंद करता हूँ, जिसमें जॉनी लीवर साहब हैं, मिथुन दा है। क्योंकि जॉनी भाई, अ, जब मैं आवाज़ें निकालने लगा तो वहाँ पर कैसेट <laughs> उन दिनों, उन दिनों जॉनी भाई की चल गई थी हंसी के हंगामे, तो वो फिर मैंने उनको अपना गुरु मानकर आगे, और ये दो, दो तीन लोगों से मिलने का अरमान लेके मैं बॉम्बे आ गया।
हम्म,
साथ साथ में मुझे काम भी करना था, लेकिन चूँकि आपको तो पता है जब यहाँ आया तो ब-, मैं मिथुन दा जब बांद्रा में रहते थे पहुँचा तो अब कोई मुझे कोई अंदर कैसे जाने देगा?
हम्म। क्यों अलाउ करेगा?
यस, तो मैंने कहा सर मैं मिथुन दा का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मायापुरी से एड्रेस लेकर आया हूँ, प्लीज़, और मैंने, मुझे पता है कि वो बहुत अच्छे इंसान है, आप वॉचमैन प्लीज़ जाने दीजिए मुझे अंदर।
हाँ, हाँ।
बोले साहब हम जाने देते लेकिन सचमुच मिथुन दा नहीं है, वो कहीं शूटिंग के लिए गए हैं तो अभी मुश्किल है आपका। तो मैंने कहा क्या करूँ, तो बांद्रा से चलता चलता सांता क्रूज में अचानक किसी काम से मुझे आना पड़ा। तो वहाँ एक चाय की दुकान पे मैं बैठ गया ऐसा शांति से। तो चाय वाले ने देखा कि ये कुछ इसके पास सामान भी लगता है, कुछ बाहर का आदमी लगता है ये। बोले कहाँ से आए? बोले मैं चंद्रपुर से आया हूँ, नागपुर से आया हूँ। और मैं कुछ आर्टिस्ट हूँ, एक्टरों की आवाज़ निकालता हूँ, यहाँ कुछ करना चाहता हूँ। बोले इतने जल्दी कुछ नहीं होगा, तुझे अगर काम वाम करना है तो यहाँ तो चाय की दुकान पर लग जा।
अच्छा उस चाय वाले ने ये बोला।
यस <laughs> चाय की दुकान पर लग जाए।
हाँ हाँ। हम्म हाँ हाँ।
शमशान भूमि जो है ना सांता क्रूज में, उसके सा, उसके सामने वाला जो फुटपाथ है।
हाँ हाँ। ओके।
तो मैंने कहा चलो ठीक है, जाना तो वापस है नहीं क्योंकि मुझे पता है कि घर में तो डांट भी पड़ेगी उल्टा और परेशान
तो जब आप आए मतलब आपके घर वाले खुश नहीं थे?
नहीं थे। उनके उनके हिसाब से थे कि ये फिल्मी कीड़ा इसको लग गया, ये तो बिगड़ गया। मैंने कहा तो मैं फिर यहाँ आ गया तो घर घर वाले भी नाराज़ थे। मैंने कहा वापस जाकर करूँगा क्या, तो यहीं पे चाय की दुकान पे काम कर लिया और साथ साथ में फिर ऑर्केस्ट्रा में स्ट्रगल करता था कि मुझे आप मिमिक्री का मौका दीजिए। जॉनी भाई से संपर्क किया तो जॉनी भाई से मुलाकात हो गई। जॉनी भाई ने मुझे घर पे बुला लिया बाकायदा और कहा कि तू क्या करता है सुना मुझे। तो मैंने उनको कुछ आवाज़ें सुनाई तो बोले अच्छा करता लेकिन तेरे को पॉलिश की ज़रूरत है। तो मेरा एक छोटा भाई जिमी मोजेस, तुम वो भी stand-up कॉमेडी के बहुत अच्छे कलाकार हैं, तो उन्होंने कहा कि तू जिमी के साथ में लग जा, वो जहाँ जहाँ प्रोग्राम करने जाएगा जैसे जैसे तो उसको सीख।
हम्म very sweet of him but
Yes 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 sir, वो तो मैं तो मैं, मैं तो ये कहना चाहूँगा कि मिमिक्री अगर मेरे लिए भगवान है तो जॉनी भाई का घर मेरे लिए मंदिर है। तो मुझे अच्छे लोग मिलते चले गए, अच्छे लोग मिलते चले गए, ऑर्केस्ट्रा में काम मिलना गया, मिल गया, दीदार सिंह, मिलन सिंह, शो टाइम कलाकार, ये सब।
हम्म
फिर मोरानीज मिले, मोरानीज ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। वो उन्होंने शाहरुख खान के साथ ही पहला शो दिया था। शाहरुख खान का मैं मैं बहुत बड़ा फ़ैन <laughs> उनके साथ मुझे काम करने का मौका मिला। फिर आमिर भाई के साथ में लगान का वर्ल्ड टूर किया, प्लेबैक सिंगर्स के साथ में काम करने का मौका मिला। फिर धीरे धीरे मैंने अपने फैमिली को यहाँ बुला लिया और इस तरह से फिर मैं बॉम्बे कह सकते कि सेटल हो गया।
तो जब इतनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा तो कभी निराश होकर वापस चंद्रपुर जाने की नहीं सोची आपने?
कई बार सोचा भी, लेकिन जैसा कि मैंने कहा ना कि वहाँ भी कोई परिस्थिति खास तो थी नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा मैं किसी छोटा मोटा नौकरी कर लूँगा। और आ, मेरे मेरा एक दोस्त नागपुर में है, अब तो दिल्ली में रहता है, ओमी सिंह, उसने कहा कि तू ऑर्केस्ट्रा में काम करता है, तेरे अंदर कुछ बात है, कुछ तू अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत कर। तो बोला क्या करूँ? बोले तू बॉम्बे चला जा, इसी में तेरी भलाई है। तो बॉम्बे जब मैं आया तो मैंने मैंने कहा, अब उसकी बात मुझे याद आई, फिर घर वालों को मैंने कहा लेकिन अगर मैं हताश होकर वापस चला गया तो एक तो पहले बात तो मैंने पूरे मोहल्ले को बता दिया था कि मैं बॉम्बे जा रहा हूँ एक्टर बनने के लिए, तो वो तो मोम का जिस्म लेकर कैसे जाऊँ गाँव, वहाँ के लोग तो मुँह से आग उगलते हैं। <laughs> फिर मैंने सोचा कि यहीं स्ट्रगल करते और फिर लोग मुझे अच्छे मिलते चले गए। मुरानीज के बाद तो फिर मैंने कोई कभी पलट के नहीं देखा। इतने वो भगवान उनको बहुत उन्होंने मुझे हाँ, उस वक्त जब मुझे यहाँ पर मैं किराए के चौल में रहता था, फाइव स्टार होटल का <laughs> जब वो शो में लेके जाते थे, फाइव स्टार होटल पर रुकवाते थे, हज़ारों का पेमेंट देते थे, जहाँ मतलब आ, मैं सौ रुपये कमा <laughs> तो ये सब चीज़ें।
सौ के वांदे थे।
फिर सोनू निगम जी का फैमिली मुझे मिला, तो उन्होंने वो वो भी अगेन जैसे जॉनी भाई का फैमिली है वैसे सोनू भाई का फैमिली मेरे लिए, क्योंकि उन्होंने भी बहुत मुझे सपोर्ट किया और लोग अच्छे मिले, इसलिए मैं उसमें कह सकते ना कि बबूल के बाजू में कांटे का पेड़ भी हो तो वो भी खुशबू देने लगता है। <laughs> तो मैं उस तरह से खुशबूदार बन गया हूँ।
फिर जब आपकी ये दुकान ये दुकान कॉमेडी की दुकान और एक्टिंग की दुकान इतनी बढ़िया चल रही थी आपने कैसे सोच लिया कि मैं प्रोड्यूसर बन जाऊँ या डायरेक्टर बन जाऊँ? पहले आपने एक फ़िल्म बनाई भावनाओं को समझो।
क्या भावना समझानी थी लोगों को?
असल में stand-up कॉमेडी तो कर ही रहा था मैं तो मेरी पहली जो फ़िल्म है वो भी stand-up कॉमेडी के साथ में ही है। stand-up कॉमेडी में और क्या कर सकते हैं अपने बाकी कलाकारों के साथ में मिलकर ऐसा क्या कर सकते हैं? शोज़ कर सकते हैं या टूर कर सकते हैं, क्यों ना फ़िल्म की जाए? ऐसा मेरे दिमाग में आया। तो ये बात मैंने जब जॉनी भाई को बताई तो वो भी खुश हुए, बाकी लोगों को मैंने बताया तो सब खुश हो गए। और इत्तेफाक से वो bollywood की पहली ऐसी फ़िल्म साबित हुई जिसे Guinness book of world record मिल गया।
हम्म।
bollywood का अगर इतिहास जब भी इस वजह से कि इसमें सारे के सारे किरदार, सारे के सारे किरदार stand-up कॉमेडियन थे।
और किस किस वजह से एंट्री मिली? हाँ हाँ। पब्लिक ने आपकी भावनाओं को समझा, यानी वो फ़िल्म चली बॉक्स ऑफ़िस पर?
बॉक्स ऑफ़िस पे उतना नहीं चला क्योंकि उसमें कारण ये थी कि हमने बड़ी हिम्मत की थी, हमने थ्री इडियट के सामने रिलीज़ की थी पिक्चर।
<laughs> मतलब चौ, चौथे इडियट आप थे।
चौथा इडियट मैं था। चौथा इडियट मैं था।
हाँ।
तो वो उस वक्त, लेकिन फिर वो सेटेलाइट में बहुत अच्छी देखी गई पिक्चर।
तो उसके कई साल बाद अब वापस आपने जाके फ़िल्म बनाई है Money Back Guarantee. तो ये गैप क्यों? डर गए थे इसलिए? या फिर दूसरा सवाल ये है कि वापस फ़िल्मों में क्यों कूद पड़े?
यस
एज प्रोड्यूसर इस फ़िल्म के तो प्रोड्यूसर आप हैं डायरेक्टर आप हैं एक्टर भी आप हैं।
जी यस ऑफ़ कोर्स बीच में जब थोड़ा सा लॉस टाइप का दिख रहा था मुझे तो मैं थोड़ा घबरा गया, डर गया। लेकिन वो कह सकते हैं कि भाई धीरे धीरे जब माहौल को समझता गया, मार्केट को समझता गया, तो मुझे ऐसा लगा कि ठीक है, मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, ऐसा कर सकते हैं जिसमें हम अपने बजट को लेके चले, अपने अपने ग्रुप को लेके चले, जिसमें कहीं ना कहीं जब भी कोई ऐसी बात हो तो हम कवर कर सकते हैं।
यानी आपको वो फ़िल्म प्रोडक्शन का कीड़ा काट चुका था डायरेक्शन का कीड़ा काट चुका था।
काट चुका है। यस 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 फिल्मी कीड़ा बन चुका था।
<laughs> पर कहीं प्रोड्यूसर डायरेक्टर बनने के बाद ऐसा नहीं लगा कि आपके जो असाइनमेंट्स है बतौर एक्टर वो कम हो सकते हैं? Because लोग बोलेंगे अरे ये तो खुद प्रोड्यूसर डायरेक्टर है इसको क्या दें हम?
यस यस मगर कोमल जी आज के टाइम ऐसा नहीं रहा। आज के तो आपको पता है कि म्यूज़िक डायरेक्टर भी एक्टर बन रहे हैं, <laughs> सिंगर भी डायरेक्टर बन रहे हैं।
हाँ, कोई कुछ भी बन सकता है।
कोई कुछ भी बन सकता है अगर आपके अंदर वो करने की इच्छा हो, टैलेंट भले हो ना ना हो, <laughs> लेकिन अगर करना चाहते हैं तो करो।
हम्म। मेरे ख्याल से आपने टाइटल से ही right from the word go जिसे कहते हैं आपने बोला कि मैं लोगों को हंसाऊँगा।
यस
बिकॉज़ प्रोडक्शन केवल एक ऐसी फ़ील्ड है जिसमें मनी बैक होने की कोई गारंटी नहीं है और आपने फ़िल्म का टाइटल ही रखा Money Back Guarantee.
जी। फ़िल्म की स्टोरी भी वैसी ही है। ये स्टोरी यूनिवर्सल है। मैं लोग मुझसे पूछते हैं कि ये फ़िल्म आपकी क्यों देखी हम? अगर आपने ज़िंदगी में किसी को उधार दिया है और वो आपको वापस नहीं मिला है तो ज़रूर देखिएगा Money Back Guarantee.
यानी आपने सबको खींच लिया सबको लपेटे में ले लिया।
Yes yes मैंने मैंने देखा कि यार सबके साथ ये प्रॉब्लम है। कई लोग किसी को उधार देके फंस चुके हैं, वापस नहीं मिला, परेशान हो जाते फ़ोन करके।
तो आपने मतलब एक फुल प्रूफ फॉर्मूला दिया है कि किस तरह आप वापस ले सकते हैं आपके पैसे।
यस यस ले सकते हैं। तो ये मैं कहता हूँ कि आपको अगर Money Back Guarantee चाहिए तो फ़िल्म देखिएगा।
<laughs>
और दो घंटे की जो फ़िल्म होती है, मैं समझता हूँ कि समय भी, किसी ने कहा कि टाइम इज़ मनी, तो समय का समय भी आपका सही जाएगा, आप वहाँ पर भी Money Back Guarantee कर लेंगे, वो दो घंटा भी आपका सही सही होगा।
<laughs> पर डायरेक्शन मतलब because you're a stand up comedian इसलिए डायरेक्शन कम्स नेचुरली या उसके लिए कुछ और करना पड़ा, कोई कोर्स करना पड़ा, किसी को असिस्ट करना पड़ा, किताबें पढ़नी पड़ी?
मुझे जॉनी भाई हमेशा कहते थे कि stand-up comedian अपने आप में एक कंपनी होता है, एक अपने आप में फैक्ट्री होता है, एक, एक अपने आप में इंडस्ट्री होता है।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
उसका कारण ये कि हम लिखते भी खुद हैं, परफॉर्म भी खुद करते हैं, परफॉर्मेंस का क्या रिस्पॉन्स है ये हमें समझ में आ जाता है, क्या चीज़ एडिट करनी चाहिए ऑन स्टेज हम एडिट करते हैं, डायरेक्टर भी हम खुद ही है, प्रोड्यूस मतलब समय अगर हम दे रहे हैं तो प्रोड्यूस भी खुद है। तो बोले हम ये stand-up कॉमेडी की फील्ड ऐसी है कि अगर बंदा अपने आप को पहचान ले, हालांकि मैं तो जीरो माइनस हूँ, जॉनी भाई का कहना है ये, अगर अपने आप को पहचान ले आप तो आप कुछ भी कर सकते हो।
तो क्योंकि आप stand-up comedian हैं इसलिए कॉमेडी फिल्म ही बनाएंगे, ऐसा है या?
देखिए जैसे मैंने जो आपको मुद्दा बताया फिल्म का, वो तो एक सीरियस मुद्दा है, सच कॉमिक अंदाज में, जैसे होता है ना कि हंसाते हंसाते लोगों को एक बताना कि भैया ये देखो यहाँ आप चुक रहे हो, यहाँ गलती कर रहे हो, तो ये कॉमेडी के साथ साथ एक सीरियस कह सकते हैं कि फिल्म है।
हाँ, मगर कॉमिक तरीके से। हम्म हम्म। करेक्ट। कितना पैसा आपने लगाया है इस फिल्म को बनाने में?
पैसा तो ये है कि बहुत लोगों को सपोर्ट मिला, सब चीज़ें हुई, उसके बाद भी दो ढाई को मैंने आसपास कर दिया है रिलीज़ के हिसाब से, लेकिन सपोर्ट बहुत लोगों का मिला है।
हम्म। दो ढाई करोड़। हाँ। हम्म।
तो ये अगर बाकी लोगों का सपोर्ट जोड़ दिया जाए तो पाँच के आसपास का मामला मैं समझता हूँ इसको। और एक गाना इसमें जो आज की युवा पीढ़ी के लिए मैंने बनाया है, जो यूट्यूब पे बहुत देखा जा रहा है, पूरे वर्ल्ड के फेसबुक, खाली फेसबुक सॉन्ग आप टाइप करेंगे, पूरे वर्ल्ड के फेसबुक सॉन्ग में मेरा गाना आठवें नंबर पे आ चुका है।
हाँ है। हम्म। हाँ हाँ। क्या बात है, अरे वाह।
उसकी लाइन है, फिदा हूँ तेरे प्रोफाइल के पिक लुक से, फिदा हूँ तेरे प्रोफाइल के पिक लुक से, तेरा आशिक बन गया मैं तो फेसबुक से, टैग होना है दिल में तेरे हुक या क्रुक से, तेरा आशिक बन गया मैं तो फेसबुक से, मेरा स्टेटस मिलता है सेम है शाहरुख से, तेरा आशिक बन गया मैं तो फेसबुक से।
हाँ हाँ। <laughs> ये गाना आप ही ने लिखा है?
जी मैंने लिखा, मैंने गाया है और बहुत पसंद किया जा रहा है ये।
अरे वाह, अरे वाह। यार, फिल्म बनाने में दिक्कतें आई?
ये ऐसा प्रोसेस है कि मैं इसको एंजॉय बहुत करता हूँ क्योंकि मैं खुद राइटर हूँ।
हाँ हाँ। कितने दिनों में बनी? कितने दिनों की शूटिंग की आपने?
ये इसकी शूटिंग 25 दिन चली बॉम्बे में, नॉन स्टॉप चली, बीच में कुछ गैप आया था लेकिन नॉन मतलब जल्दी शूटिंग खत्म हो गई।
पच्चीस दिन, ओके। हाँ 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 हाँ।
पोस्ट प्रोडक्शन में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा क्योंकि मैं चाहता था कि पोस्ट प्रोडक्शन बहुत अच्छा हो, तो पोस्ट प्रोडक्शन में मेरे ख्याल से तीन से चार महीने लग गए।
हाँ हाँ। तीन से चार महीने। तो मतलब ये फिल्म प्रोड्यूस करना, डायरेक्ट करना, ये सिलसिला चालू रहेगा?
बिल्कुल सर, बिल्कुल चालू रहेगा क्योंकि जीना यहाँ मरना यहाँ इसके सिवा जाना कहाँ। मैंने एक बार कहा था अपने शो में कि दुनिया का नंबर वन चैनल कौन सा ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन आखिरी चैनल है ETC। <laughs> एक प्रोग्राम में इनके ये क्या है, नए नए प्रोड्यूसर को बहुत मौका देते हैं। एक नया प्रोड्यूसर पहली बार इनके पास में आ गया था, आते ही उसको फीट की बीमारी आ गई, वो बेहोश हो गया। तो इन्होंने पानी मारा, तो बोले सर मुबारक हो, मेरी पिक्चर तो हिट हो जाए, हिट हो जाएगी। बोले कैसे? बोले मैंने स्लोगन सुना है कि ETC में फिट तो पिक्चर हिट। <laughs> और मैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। जब भी कोई टीवी पे बड़े बड़े interview आते, मैं अपनी वाइफ से कहता हूँ, इसको हटा, इसको हटा, इसको हटा, कोमल ना हटा।
<laughs> मेरा नाम ही है कि ना हटा।
कोमल ना हटा। आपका नाम ही ऐसा कि कोई हटा नहीं पाएगा।
सुनील जी आपसे बातें करके बहुत मजा आ रहा है मगर मैं इतनी आसानी से आपको जाने नहीं दूँगा।
Please please yes yes
वक्त खत्म होते जा रहा है लेकिन not before you have acted और imitated some of our superstars and some of our stars.
yes yes ठीक है।
And आखिर में I would want you to end it with Irfan Khan because Irfan Khan की जो आप एक्टिंग करते हैं मेरे ख्याल से अच्छे अच्छे नहीं कर पाते हैं।
सो स्वीट सर ये इरफान खान ने भी मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया है।
सही है ना?
यस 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 वो बहुत मेरा एक फेवरेट आइटम है जो मैं स्टेज पर भी करता हूँ।
हाँ।
दोस्तों माधुरी दीक्षित की एक फ़िल्म आई थी आजा नचले। वो फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर ज़्यादा नहीं चली क्योंकि हीरोइन खुद ही कह रही है न चले न चले मेरी जान तू न चले तो नहीं चली। <laughs> तो सपने में सोचा कि माधुरी दीक्षित का ये एटीट्यूड देखकर वीरप्पन को गुस्सा आया। उन्होंने माधुरी दीक्षित को किडनैप कर लिया। जंगल में लेके गए तो ये जब bollywood को पता चला तो सारे फ़िल्म स्टार माधुरी को छुड़ाने के लिए चले गए जंगल में और अपने अपने स्टाइल में कैसे छुड़ाते। सबसे पहले पहुँच गए नाना पाटेकर। देखिए ये कॉमेडी का सब्जेक्ट है, इसमें कुछ भी आगे पीछे हो सकता है तो प्लीज़ मुझे यस मुझे क्षमा कीजिएगा और हमेशा क्षमा करते आए हैं, इसी वजह से मैं बिगड़ता जा रहा हूँ।
उसी स्पिरिट में लेंगे हम बिल्कुल।
<laughs> सबसे पहले नाना पाटेकर चले गए। <laughs> बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। एक लड़की को जंगल में उठा कर लाया है। <laughs> डांस कर रहा है, धक धक करने लगा। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो वीरप्पा ने बंदूक उठाई, बंदूक नीचे कर, अगर असली बाप की औलाद है तो बंदूक नीचे कर। तो वीरप्पा ने कहा क्या करेगा तू, एक बार बंदूक नीचे कर, ऐसा भगवान तेरे बाप को भी नहीं मिलूँगा। <laughs> बीच में गाना आया तक बड़ा हिट हुआ था, उलाला उलाला तू है मेरी फैंटेसी। लड़की कहती है छूना ना छूना ना अब मैं जवां हो गई। तो रात के तीन बजे इस लड़की के घर पे खिड़की से कूद के पहुँचे नाना और लड़की को बोल रहे इधर आ, कहाँ छूना है तुझे? क्यों? अरे तू ही तो कह रही है छूना ना छूना ना, अब मैं जवां हो गई तो नाना छूने आ गया, साथ में लाला को भी लाया। क्यों? उलाला उलाला उसको भी बुला ला। अब इनके पीछे पहुँच गए माधुरी छुड़ाने के लिए एक ऐसे कलाकार जिनके घर पर हम जाकर देखेंगे तो बर्तन कम अवार्ड ज्यादा मिलेंगे, नसीरुद्दीन शाह। ओ क्या है कि किसी लड़की को जंगल में उठाकर लाना गुनाह है, दस गुना है, बीस गुना है, सौ गुना है, हजार गुना है, पाप है ये।
मैं तो कहता हूँ पाप का बाप है ये, और ये पाप मेरी आंखों के सामने हो नहीं सकता। वीरप्पन ने बंदूक उठाई, मैं अपनी आंखें बंद कर लेता हूँ क्योंकि ये रिस्किया है, इश्किया नहीं है। अब इनके पीछे पहुंच गए मिठुन दा। आई, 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 आई। तो वीरप्पन बोला, सुन लिया, आगे बोलो। अ वीरप्पन, अगर तूने माधुरी को नहीं छोड़ा तो मेरा हाथ तुझ पे छूट जाएगा, और यह हाथ नहीं हथौड़ा है, माँ कसम। तो वीरप्पन ने कहा, अगर यह हाथ तुझ पे पड़ गया तो तू तो मर ही जाएगा, अगर मैं नहीं मरा तो तो फिर तुझे ग्रैंड सैल्यूट। क्या बात, क्या बात, ऐ, क्या बात। अब इनके पीछे पहुंच गए जॉनी लीवर साहब, जॉनी भाई। बाबा वीरप्पन छप्पन, इतनी गंदी शक्ल के पैदा कैसे हो गया बे? बच्चे तुझे देख के डर जाएंगे, बड़े तुझे देख के मर जाएंगे, इतनी गंदी शक्ल धरती पे किसने लाई बे? komal nahta ने। वो ऐसा गंदा काम नहीं करते। इतनी गंदी शक्ल, इतनी गंदी शक्ल बाबा, इतनी गंदी शक्ल। तो कोई बोला जॉनी भाई सामने वीरप्पन नहीं आईना है। अब इनके पीछे पहुंच गए इरफान खान। क्या भैया, अरे मतलब लड़की को उठा के लिए चक्कर क्या भैया, बेटा हमको पहचानते हो ना, हमको पहचानते हो ना बेटा? तो वीरप्पन ने कहा कौन रे तू? अच्छा मतलब नहीं पहचानते हो क्या? तो वोडाफोन पे वन टू थ्री डायल करो, सब जान जाओगे, सब सब। भैया बंदूक नीचे करो, हम तो दस रुपये रिचार्ज है, हमारा टॉक टाइम खत्म, हम तो डाकू बनने आए, हमें भी डाकू बना लो, नाम भी सोच लिया है हमने, इरफान सिंह तोमर। <laughs> और इनके पीछे सबसे आखिर में ये मौका मिला हमारे ज्येष्ठ समाज सेवी अन्ना हजारे जी। ये जो कुछ है इसलिए मैं नहीं पसंद करता, ये कोई अंग्रेजों का जमाना नहीं है कि ये सब करेगा। अरे वीरप्पन, ये सब तो तू करेगा तो तू जानता है मैं क्या करूँगा? क्या? अनशन। <laughs> और आजकल की फिल्में तो ऐसी ऐसी आ रही है, आप देखिए बीच में मैंने अपनी पत्नी को फिल्म दिखाई रांझना, तो पत्नी खुशी खुशी आकर कहती है मेरे प्यारे रांझना बर्तन सारे मांजना।
वंडरफुल।
और सर एक मेरा पड़ोसी एकदम टूटा फूटा मिला, मैंने कहा ये एकदम टूटा फूटा कौन से लतपत क्यों, क्या हुआ? <laughs> तेरे को तो पता है तेरी भाभी जो भी पिक्चर देखती है बिल्कुल वैसे ही बर्ताव मेरे साथ करती है। कल मर्दानी देख कर आई थी, तो मैंने कहा मुझे बताता तो मैं तुझे बचाने आ जाता, आज बचा ले, मेरी कॉम देखने गई है।
<laughs>
तो ये है हमारी money back guarantee. Yes
Money back guarantee में भी आप ऐसे ही हंसाने वाले हैं लोगों को।
यस यस और इसमें बहुत सारे कॉमेडियंस हैं।
तो तो फिर एक कॉमेडी नाइट से कितना कितनी अलग है आपकी फ़िल्म?
इसमें स्टोरी है, कॉमेडी नाइट में परफॉर्मेंस होते हैं तो एक्ट होते हैं, अलग अलग जोक्स होते हैं, अलग अलग सेगमेंट होते हैं।
मगर इसमें एक एक स्टोरी का
इसमें स्टोरी है, अगर वो आप दो घंटा फ़िल्म देख रहे हैं तो बाकायदा एक स्टोरी से जुड़ी हुई घटनाएँ आपको देखने मिलेगी। और ज़बरदस्ती जोक जोक डालने की जोक डालने की कोशिश नहीं की मैंने इसमें।
मतलब इन द नेचुरल फ्लो आते हैं।
यस यस नेचुरल में ही आपको इतनी हँसी आएगी क्योंकि कैरेक्टर बहुत सारे हैं और स्टोरी चूँकि आपको पता है कि आ, कैसी स्टोरी है, क्योंकि हम जब फंस जाते हैं तो कितना लोग हम पे हँसते हैं, तो वो वो किसी बंदे को देख के लोग हंसना शुरू करेंगे तो मेरे ख्याल से वो समझ जाएँगे कि अब इस, इसमें कुछ नहीं कर सकते सिवाय हंसने के।
करेक्ट हंसने के।
यस
एंड प्लस आइडेंटिफिकेशन बहुत तगड़ा होगा बिकॉज़ हर एक इस दौर से या इस सिचुएशन से गुजरा होगा।
हर आदमी, चाहे कोई गरीब हो जिसने सौ रुपये भी किसी को उधार दिए हो, भाई उसका तो सौ रुपये कीमती उसके लिए, और जिसने सौ करोड़ दिए होंगे वो भी बच्चन साहब ने किसी को सौ करोड़ रुपये उधार दिए होंगे वो भी सोचेंगे अरे साला ये तो साला जया जी देखिए ये अपनी स्टोरी है।
हाँ। या बिल्कुल। सुनील जी बहुत बहुत मज़ा आया। Yes wishing you the very best for your second film Money Back Guarantee.
Thank you sir, thank you very much.
Thank you. दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हमारी मुलाकात कल फिर होगी ETC Bollywood Business के एक और मज़ेदार एक्साइटिंग एपिसोड में। इन द मीन टाइम आपके कोई सुझाव कोई सजेशंस हो तो please do write in to us at Bollywood Business at Zee network dot com. And if you have any questions relating to the world of cinema तो उठाइए अपना मोबाइल फोन, टाइप कीजिए बी बिज, स्पेस छोड़िए, टाइप कीजिए अपना पूरा सवाल, स्पेस छोड़कर अपना नाम टाइप करके भेजिए 57575 पर। You can follow us on Twitter at ETC Bollywood. This is Komal Nahta bidding you goodbye.